तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाला हूं सैमसंग A30s के लेटेस्ट नए फीचर के बारे में जो कि एंड्रॉइड 11 के अंदर आए थे दोस्तों, वो उसके बारे में बताने वाला हूं दोस्तों। कल मैंने वीडियो में बताया था कि एंड्रॉइड 11 update आ चुका है सैमसंग A30s में, साथ में One UI 3.1 का उसमें अपडेट आपको मिला है दोस्तों। उसके अंदर बहुत सारे फीचर्स को ऐड किया गया है आफ्टर अपडेट दोस्तों। तो आपको नहीं पता कि अपडेट आया तो ये आई बटन में आपको वीडियो का लिंक दे दूंगा, जाके आप वहाँ देख सकते हैं दोस्तों। आज की वीडियो में मैक्सिमम में उसमें जितने भी नए फीचर्स को ऐड किए गए हैं वो बताने वाला हूं दोस्तों। अगर आपको लगता है इसके अलावा भी कोई नए फीचर को ऐड किया गया है तो आप मुझसे कमेंट करके बता सकते हैं, मैं डेफिनेटली उसकी नेक्स्ट वीडियो में आपको कवर करने की कोशिश करूंगा और उस फीचर को नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर बताऊंगा दोस्तों। तो आगे चलते हैं। मेरा नाम Sunny अरोड़ा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। दोस्तों सबसे पहले जो फीचर है वो है लॉक स्क्रीन को लेकर। अगर आप अपने मोबाइल की लॉक स्क्रीन पे जाएंगे, जहां पर आपको टाइम दिख रहा होगा, आपने देखा होगा टाइम का लेआउट भी चेंज हो चुका है और वो साइज़ भी नीचे पे आने लगा है। वहां पर आप जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे आपको नीचे यहाँ पर नए टास्क दिख रहे होंगे, नीचे आपको डिजिटल वेलफेयरिंग और नीचे नेक्स्ट अलार्म और ऊपर आपका म्यूजिक का आपको ये दिख रहा होगा। तो ये दोस्तों ये नया अपडेट आया है, इसको कैसे इनेबल करना है, इसके लिए आपको करना है जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग पे। सेटिंग में जाने के बाद आपको नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर जाना है लॉक स्क्रीन पे। लॉक स्क्रीन पे जाने के बाद आपको यहाँ पर नीचे की तरफ आना है, यहाँ मिल रहा है आपको विजार्ड्स का ऑप्शन आपको दिख रहा होगा। इस विजार्ड्स पे आके जाके आपको इसको रिकॉर्ड कर लेना या बोल सकते हैं उसको यहाँ से ऑन कर लेना। अगर आप शेड्यूल भी करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं, अगर वेदर भी रखना चाहते हैं आप वेदर भी कर सकते हैं। जैसे ही आप इसको यहाँ से ऑन करेंगे, ऑन करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पर टैप करना है। यहाँ टैप करते ही आपकी सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर होम स्क्रीन पर डायरेक्टली आ जाएगी दोस्तों। उसके बाद दोस्तों सेकंड जो फीचर है वो है बड़ा कमाल का, आप डबल टैप करके यहाँ पर लॉक को, मोबाइल को लॉक और अनलॉक कर सकते हैं, जो कि पहले नहीं होता था। पहले आप लॉक नहीं कर सकते थे, बट अब यहाँ पर आपको लॉक और अनलॉक का ऑप्शन आपको मिल रहा है। तो इसको इनेबल करने के लिए आपको करना क्या होगा दोस्तों, आपको जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद आपको नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ जाना है आपको एडवांस फीचर पे। एडवांस फीचर में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर जाना है आपको मोशन एंड गैजेट्स पे। मोशन एंड गैजेट्स में जाने के बाद आपको सबसे ऊपर दिख रहा होगा tap to turn on off screen और tap to turn off screen, दोनों को आपको यहाँ से ऑन कर लेना है। आप यहाँ से ऑन कर लेंगे, उसके बाद आपका ये काम हो जाएगा दोस्तों। उसके बाद दोस्तों और भी कमाल के फीचर है। उसके बाद सबसे जो कमाल का फीचर है दोस्तों, जैसे ही आप अपने मोबाइल के यहाँ पर स्क्रीनशॉट लेते थे, स्क्रीनशॉट लेने के बाद अगर आप अपने मोबाइल में स्क्रीनशॉट लेने के बाद उसको स्क्रीनशॉट को ओपन करते थे तो आप देखेंगे यहाँ पर स्क्रीनशॉट लेने के बाद आप देखेंगे तो ऊपर आपके पास यहाँ पर लॉक स्क्रीन का भी आ रहा है और नीचे आपके अगर आपने नेविगेशन की कर रखी है तो नेविगेशन की फ़ोटो भी आती है। अगर आप नहीं चाहते कि कोई भी स्क्रीन स्क्रीनशॉट में ऐसा कुछ भी आए तो ये नई सेटिंग इसमें आ चुकी है। इसके लिए आपको जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद आपको जाना है वापस एडवांस फीचर पे। एडवांस फीचर पे सॉरी सेटिंग में जाने के बाद जाना है आपको यहाँ पर एडवांस फीचर्स पे। एडवांस फीचर पे जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर motion and gadgets, sorry सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर स्क्रीनशॉट वाले ऑप्शन पे। स्क्रीन वाले शॉट पे आप ऑप्शन पे जाएंगे तो आपको दिख रहा होगा hide status and navigation bar, आपको उसको ऑन कर लेना है। अब अगर आप यहाँ पर स्क्रीनशॉट लेंगे और यहाँ पर इसको ओपन करेंगे तो अब आप यहाँ पर देखेंगे ना तो ऊपर लॉक स्क्रीन पे कुछ आएगा, लॉक स्क्रीन मतलब सॉरी ऊपर का जो आपका टाइम और वो आता ना उसका आएगा, और अगर आपने नेविगेशन को ऑन करके रखा है तो ना आपकी नेविगेशन की फ़ोटो आने वाली, जो कि बहुत ही अच्छा कमाल का फीचर है दोस्तों। उसके बाद अगर आप वन यूआई को ऑन करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर जो बैकग्राउंड है उसका ब्लर कर दिया गया। अगर आप ऐप ट्रे में जाएंगे तो पहले क्या होता था, ऐप्स मतलब जो पीछे का आपका वॉलपेपर रहता था वो बहुत अच्छा ईजिली आपको दिखता था, बट अब उसको पूरी तरह से बैकग्राउंड कर दिया गया है। अब आप ईजिली आप देखेंगे आपकी ऐप्स को अच्छे से आपको दिख रहा होगा। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट अपडेट में अगर आप देखेंगे यहाँ पर अगर आप किसी ऐप को प्रेस करके देखते हैं तो जो पहले जो उसका जो पहले उसका लेआउट आता था अब वो भी पूरी तरह से यहाँ पर चेंज कर दिया गया है, क्योंकि पहले दूसरा लेआउट आता था, अब ये लेआउट यहाँ से हटा दिया गया दोस्तों। उसके बाद जो मुझे सबसे कमाल का फीचर लगा वो है, वो आपको मैं दिखा देता हूँ कैसे। लाइक अगर आपने यहाँ पर कोई भी ऐप को खोला, अगर आपको किसी ऐप को पॉपअप व्यू में खोलना है तो आपको क्या करना रहता था, पहले उसको जाके क्लिक करना था। अगर आपको आपकी ऐप को पॉपअप व्यू में खोलना है तो सिंपली आपको उस ऐप के आपको रिसेंट ऐप्स में जाना है और उसको यहाँ पर प्रेस करके रखेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ड्रैग हेयर टू पॉपअप। आपको सिंपली यहाँ ड्रैग कर देंगे तो पॉपअप में खुल जाएगा और आप अपने हिसाब से इसका साइज़ भी यहाँ पर एडजस्ट कर पाएंगे, जैसा आपको साइज़ चाहिए तो बहुत ईजिली आप इसको यहाँ से यूज़ कर पाएंगे। बहुत ही अच्छा फीचर ये वाला मुझे लगा। उसके बाद दोस्तों जो नेक्स्ट अपडेट है, नेक्स्ट फीचर्स के लिए आपको जाना होगा यहाँ पर मैसेज में। मैसेज में जाएंगे तो आपको यहाँ पर जो लेटेस्ट अपडेट मिल रहा है ये रिसाइकिल बिन का, जो कि पहले मैसेज में नहीं दिया गया था, अब आपको यहाँ पर रिसाइकिल बिन का ऑप्शन मिल गया है। यहाँ पर थर्टी डेज के लिए आपके मैसेज अगर आप डिलीट करते हैं अनफॉर्चुनेटली तो वहाँ पर आपके पास यहाँ पर सेव हो जाएंगे। उसके बाद जो सबसे अच्छा फीचर है वो कॉल के लिए दोस्तों। कॉल पे आप कभी बैकग्राउंड को सेट नहीं कर पाते थे, बट अब यहाँ पर आप, आप अपने मोबाइल में बैकग्राउंड को भी सेट कर पाएंगे। अगर आप वीडियो सेट करना चाहते हैं तो पीछे आप वीडियो भी सेट कर सकते हैं कॉल स्क्रीन पे। उसके लिए जाना है आपको कॉल ऐप पे और यहाँ जाना है सेटिंग पे। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ ऑप्शन मिलेगा कॉल बैकग्राउंड का, जो कि पहले नहीं आता था। यहाँ पर आने के बाद आपको कोई सी भी सिम पे जाना है, जिस सिम पे आपको लगाना है उस सिम पे जाने के बाद आपको देखेंगे यहाँ पर ऐसा ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर आपको लेआउट पे मिलेगा। लेआउट बोले तो पहले लेआउट ऐसा रहेगा, अगर आप दूसरे लेआउट पे करेंगे तो लेआउट ऐसा आने लगेगा। अगर आपको लेआउट वाला सबसे बेस्ट यही वाला रहता है तो आपको इस लेआउट को चेक कर ले कर लेना है और यहाँ बैकग्राउंड पे क्लिक कर लेना है। बैकग्राउंड पे देखेंगे आप यहाँ पर फोटो या वीडियो, यहाँ पर फोटो और वीडियो आप लगा सकते हैं। तो आपको सिंपल यहाँ प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है, यहाँ पर सिलेक्ट फ्रॉम गैलरी पे क्लिक कर लेना है। गैलरी में क्लिक करने का अगर आपको कोई सी भी फोटो अपनी लगानी है या कोई वीडियो लगानी है, आपको सिंपली उस पर करना क्या है, यहाँ से उसको टैप कर देना है। टैप करने के बाद आप देखेंगे ऐसा आ जाएगा। आपको उसके हिसाब से एडजस्ट करने के बाद उसको सेट एज कॉल बैकग्राउंड कर देना है। तो आप जब भी कॉल आएगा तो आपका यहाँ पर ऐसा लेआउट आ जाएगा। तो ऐसे ही आप सिम टू में भी सेट कर सकते हैं।
उसके बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन है दोस्तों वो भी कॉल को लेके, अगर आप अपने मोबाइल पे पहले किसी को कॉल करते थे तो यहाँ पर क्या होता था दोस्तों, पहले नीचे आपको सिम का ऑप्शन नहीं आता था, नॉर्मल ऐसा रहता था। बट अब यहाँ पर आप जब कॉल करके कॉल को डिस्कनेक्ट करते हैं तो अगर कॉल को डिस्कनेक्ट करते हो आप देखेंगे इसका लेआउट भी चेंज हो गया है, जो कि पहले ऐसा लेआउट नहीं आता था। अब कॉल डिस्कनेक्ट होने के बाद जो लेआउट आता है, जो पेज आता है, उसका लेआउट भी वहाँ पर चेंज कर दिया गया है दोस्तों। उसके बाद जो सबसे अच्छा कमाल का फीचर ऐड किया गया है वो है क्या बोलते हैं सैमसंग के कीबोर्ड में। अगर आप किसी भी, आप देखिएगा, अगर मान लीजिए अगर आप किसी चीज़ का यहाँ पर स्क्रीनशॉट लेते हैं, लाइक मैं यहाँ पर किसी भी एक चीज़ का यहाँ पर स्क्रीनशॉट, सॉरी अब मैं यहाँ पर किसी भी एक चीज़ का यहाँ पर स्क्रीन कॉपी कर लेता हूँ, या बोलते हैं टेक्स्ट को मैंने कॉपी कर लिया है। टेक्स्ट को कॉपी करने के बाद अगर मैं किसी ऐप में जाता हूँ और मुझे यहाँ पर इसको जिसको भेजना है तो आप यहाँ पर देखेंगे आपको यहाँ पर अलग ही आपको जो कॉपी करा हुआ है आपको यहाँ पेस्ट करने का अलग ही ऑप्शन दिख गया है, और जो उसमें यूआरएल है वो अलग ही आपको दिख रहा होगा। अगर मोबाइल नंबर भी होता तो वो अलग दिख जाता, आपको सिंपल यहाँ पेस्ट कर देंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर ये पूरा पेस्ट हो गया है, जो कि बहुत ही अच्छा दिया गया है कि आपको बार बार उसके अंदर नहीं जाना पड़ेगा। क्लिप गार्ड का ये ऑप्शन अच्छा दिया। इसमें एक और चीज़ अच्छी दी गई है, उसके लिए वापस आपको जाना है उसी चैट पर, या बोल सकते हैं किसी भी चैट पर जिसको आपको चैट करना है। तो मैं यहाँ पर अपना चैट को सर्च मार लेता हूँ। तो मैं आपको जो सैमसंग कीबोर्ड भी जो नेक्स्ट अपडेट है वो भी बहुत शानदार है। अगर आप अपने मोबाइल को यहाँ पर करते हैं रोटेट, रोटेट करते थे तो पहले क्या होता था, जो कीबोर्ड आता था वो पूरा लंबा होता था, बट अब यहाँ कीबोर्ड का साइज़ देख रहे हैं अब कितना छोटा हो गया है। अब आप यहाँ पर ईजिली टाइप कर सकते हैं, ताकि बीच में अगर आप नहीं करना चाहते थे क्योंकि बहुत प्रॉब्लम होती थी, तो अब यहाँ पर ऐसा कर दिया गया, आप ईजिली यहाँ से उसको टाइप कर सकते हैं। तो आपको यहाँ दो टू हैंड यूज़ करके आराम से ईजिली यहाँ पर टाइप कर सकते हैं, जो कि बहुत ही अच्छा ऑप्शन में मुझे लगा, बहुत अच्छा ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है। उसके बाद दोस्तों जो नेक्स्ट फीचर है, नेक्स्ट फीचर के लिए आपको करना क्या होगा, जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग पे। सेटिंग पे जाएंगे तो सबसे पहले जो सबसे पहला फीचर आएगा वो है साउंड एंड वाइब्रेशन को लेके। जैसे ही आप साउंड एंड वाइब्रेशन पे जाएंगे तो वहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल रहा है अलग ही, जो पहले नहीं आता था, सिस्टम साउंड। अब आप यहाँ पर सिस्टम साउंड को भी मॉडिफाई कर सकते हैं, अपने मीडिया स्टोरेज या कोई ऐप्स है आप वहाँ पर डाउनलोड करके इसको ऐड कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों जो ऑप्शन है वो है वॉल्यूम की को लेके। दोस्तों पहले क्या होता था, वॉल्यूम की जो की थी पहले अलग थी, अब यहाँ पर वॉल्यूम की का आप देख सकते हैं दोस्तों ये पूरा अलग हो गया है। यहाँ मेरे पास do not disturb को ऑन करके रखा है, नहीं तो आपको ये पूरा यहाँ पर लेआउट अलग ही चेंज होकर आपको दिखता। ये अलग से यहाँ पर लेआउट कर दिया गया है साउंड का, या बोल सकते हैं वॉल्यूम की का, यहाँ पर पूरा पैनल को चेंज कर दिया गया है। उसके बाद यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन पे आएंगे तो यहाँ पर अलग से आपको एक ऑप्शन मिल रहा है कॉल वाइब्रेशन पैटर्न। पहले पैटर्न आता था, अब यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन वाइब्रेट पैटर्न को भी आप सेट कर, कर सकते हैं या बोल सकते हैं चेंज कर सकते हैं। आप देख रहे हैं यहाँ पर ये वाइब्रेशन पे आप क्लिक करेंगे तो मोबाइल यहाँ पर वाइब्रेशन होगा। जैसा आप नोटिफिकेशन पे सेट करेंगे तो उतनी बार आपका वाइब्रेट होगा नोटिफिकेशन आने पर, जो कि बहुत ही अच्छा शानदार फीचर है। और यहाँ पर आप वाइब्रेट की इंसेंटिविटी को भी मेंटेन कर सकते हैं कि कितना ज़्यादा हो कितना कम हो, तो आप यहाँ से उसको मेंटेन कर सकते हैं।
उसके बाद दोस्तों यहाँ नीचे की तरफ आएंगे, जो एक और नया ऑप्शन है यहाँ पर system sound and vibration control. तो यहाँ पर अगर आप नहीं चाहते कि डायलिंग पैड पे आपका वाइब्रेट हो, टच इंटीग्रेशन पे वाइब्रेट हो या नेविगेशन पे वाइब्रेट हो, तो आप यहाँ पर हटा सकते हैं। और चार्जिंग पे भी अगर वाइब्रेट हो तो आप यहाँ से सब चीज़ों को हटा सकते हैं। या सैमसंग कीबोर्ड पे भी वाइब्रेट नहीं हो तो आप यहाँ से उसको मैनेज कर सकते हैं दोस्तों, जो कि शानदार फीचर दिए गई। अगर आप नहीं चाहते तो उसको हटा सकते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट अपडेट है वो है नोटिफिकेशन को लेके। आपको जाना होगा नोटिफिकेशन पे दोस्तों। पहले क्या होता था, यहाँ पर कोई नोटिफिकेशन पे कोई आइकन नहीं आता। अब यहाँ पर आपको दो तरह के मिल रहे हैं, ब्रीफ और डिटेल। अगर आप ब्रीफ पे करेंगे तो आप देख रहे होंगे यहाँ पर आपको एक हल्का सा एक डेमो मिल रहा है कि ब्रीफ में आपको ऐसा दिखेगा, और डिटेल में करेंगे तो आपको यहाँ पर ऐसा दिखने वाला है। मेरे हिसाब से ब्रीफ ज़्यादा अच्छा है। ब्रीफ में जाएंगे तो आपको यहाँ पर आप सिलेक्ट कर सकते हैं कि कौन सी ऐप में आपको ऐसा दिखे। तो अगर आप नहीं चाहते कोई दूसरी ऐप में आपको ब्रीफिंग में दिखे तो आप उसको यहाँ से हटा सकते हैं और जिस पर चाहते हैं उसको क्लिक करके रख सकते हैं। यहाँ पर आप ब्रीफ पॉपअप सेटिंग भी कर सकते हैं। यहाँ पर एज लाइटिंग जो सबसे अच्छा फीचर दिया गया है, एज लाइटिंग आप देख रहे होंगे ऊपर ब्रीफ में आपको यह डेमो दिख रहा होगा कि आपको अब मैं दिखाता हूँ। पहले नन है, अब नन में आपको ऐसा यहाँ पर मैसेज आएगा। अगर आप चाहते हैं कि यहाँ पर आपको अच्छे से मैसेज आए तो यहाँ पर आपको इफेक्ट मिल जाएंगे। आप देख रहे हैं जैसे मैंने बबल इफेक्ट लगा दिया, आपको बबल दिख रहा होगा, या हार्ट इफेक्ट लगा दिया तो यहाँ पर आप देखेंगे पीछे हार्ट आ जाएंगे। तो यहाँ पर जो कि अच्छे मतलब, अ, अच्छे स्मार्टफोन्स पे आता था या बोल सकते हैं एस सीरीज़ में आता था, अब यहाँ पर उन्होंने वन यू आई थ्री में सबको दे दिया। आप देख सकते हैं ये पीछे अलग से नेविगेशन आ रहा है। अगर आप चाहते हैं नेविगेशन अच्छे से आए तो आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं। यहाँ पर आप कलर भी सेट कर सकते हैं। एडवांस में जाएंगे तो उसकी ट्रांसपेरेंसी को भी आप यहाँ पर एडजस्ट कर सकते हैं, जो कि बहुत अच्छा फीचर है। इसका नाम है एज लाइटिंग और यहाँ पर उसका नाम दिया गया है ब्रीफ पॉपअप सेटिंग। तो कलर बाय कीबोर्ड भी आप इसको सेट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आएंगे आप नीचे की तरफ एडवांस सेटिंग पे। एडवांस सेटिंग में आएंगे दोस्तों, यहाँ पर आपको एक नया ऑप्शन दे दिया गया है नोटिफिकेशन हिस्ट्री। अगर आप चाहते हैं किसी की हिस्ट्री आपके पास सेव रहे नोटिफिकेशन की, तो आप इसको यहाँ पर ऑन कर देंगे और जितने भी आपके पास जो मैसेजिंग ऐप है सबकी हिस्ट्री यहाँ पर आपकी सेव होने लगेगी। डिलीट होने के बाद भी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। उसके बाद दोस्तों यहाँ नीचे की तरफ आएंगे, आपको मिलेगा डिस्प्ले का ऑप्शन। डिस्प्ले में आएंगे तो यहाँ पर आपको जो नया ऑप्शन मिलने वाला है, एक तो आई कंफर्ट शीट, ये खाली नया ऑप्शन नहीं है, बस इसका नाम चेंज किया गया है, जो कि पहले नाइट शीट के नाम से आता था, अब उसको ये आई कंफर्ट शीट के नाम से कर दिया गया है। और यहाँ पर जो सबसे अच्छा जो नया मोड दिया गया है, बोल सकते हैं नया फीचर को ऐड किया गया है, वो है एज पैनल, जो कि बहुत ही शानदार पैनल है, या बोल सकते हैं जो शानदार फीचर है। आपको सिंपली यहाँ पर ऊपर की तरफ आपको दिख रहा होगा, यहाँ से अगर आप राइट की तरफ स्वैप करेंगे तो आपको यहाँ पर ऑन, पहले तो ऑन कर लेना है। ऑन करने के बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं एप्पल्स, पीपल्स, ये सब के स्टाइल दिए गए हैं। आप जिस स्टाइल से उसको लेना चाहते हैं, मैंने ऐप, ऐप्स के नाम से रखा है तो ऐप्स में आ जाएगा, या हैंडल करना चाहते हैं तो कलर वाला चेंज करना वो कर लीजिएगा। सिंपली आपको करना क्या है, आपको सिंपली यहाँ से बाहर आने के बाद आपको सिंपली यहाँ से स्वैप करेंगे तो एच पैनल खुल जाएगा। आपको दिख रहा होगा जितनी भी ऐप्स हैं आपको दिख जाएगी। आपको अगर इसको मॉडिफाई करना है तो एडिट पे क्लिक कर लीजिएगा यहाँ से, और ऐप को आप ऊपर नीचे कर सकते हैं। और जो सबसे ऊपर जो दिख रहा होगा, जो आपको दिख रहा है ब्लर है, ये बाय डिफ़ॉल्ट आती हैं, मतलब कह सकते हैं कि जो आपने रिसेंटली ऐप्स खोली हैं वो वहाँ पर आपको शो हो जाती हैं, जो कि बहुत ही अच्छा पैनल है। एच पैनल आपको सिंपली यूँ करना है।
अगर यहाँ पर आपको कोई ऐप को पॉपअप में खोलना है तो सिंपली आपको यूँ क्लिक करना है और यहाँ पर ड्रैग कर देंगे तो वो, अगर आपको किसी ऐप को पॉपअप में खोलना है तो आपको यहाँ पर क्लिक करके रखना है और यहाँ पर क्लिक करना है। आप ये देखेंगे ये ऐप आपकी पॉपअप में खुल जाएगी, जो कि अच्छा ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है, या बोल सकते हैं अच्छा फीचर यहाँ पर ऐड कर लिया गया है। उसके बाद दोस्तों वापस आपको सेटिंग में चलना है। तो यहाँ सेटिंग में आने का दोस्तों यहाँ पर जो अब नया फीचर दिया गया है वो है वॉलपेपर में। वॉलपेपर में अगर आपने आप डायनामिक वॉलपेपर यूज़ करते होंगे तो वहाँ पर अब आपको अलग से बहुत सारे यहाँ पर कैटेगरी को ऐड कर दिया गया है, जो कि पहले कैटेगरी सिर्फ मैक्सिमम फाइव थी, अब यहाँ पर बहुत सारी कैटेगरी को यहाँ पर ऐड कर दिया गया है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों आप नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर लॉक स्क्रीन पे, लॉक स्क्रीन का मैंने आपको बता ही दिया विजार्ड्स के बारे में। अब यहाँ पर क्लॉक स्टाइल भी आपको अच्छे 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 क्लॉक स्टाइल दे दिए हैं। आप देख रहे हैं यहाँ पर पहले सिर्फ क्लॉक ऊपर आते थे, अब यहाँ पर आपको अलग अलग स्टाइल से दे दिए हैं। आप चाहें तो उसके कलर भी मॉडिफाई कर सकते हैं और उसकी डायरेक्शन भी मॉडिफाई कर सकते हैं दोस्तों। उसके बाद नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर कुछ नहीं दिया गया है। और यहाँ पर आएंगे आप नीचे की तरफ एडवांस फीचर में। एडवांस फीचर में आपको एक और नया फीचर ऐड किया गया है, continue apps and other device. आप अदर डिवाइस में कोई ऐप्स को यूज़ करना है तो यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। यहाँ पर मोशन एंड सर्चेस के मैंने फीचर्स आपको बता ही दिए हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ बैक आएंगे, यहाँ पर आपको दिया गया है क्या बोल सकते हैं बैटरी एंड डिवाइस वाले पैनल में जो नया आपको फीचर ऐड किया गया है, जो कि बहुत ही शानदार मुझे लगा। जो पहले यहाँ पर वायरस स्कैन आता था, अब यहाँ पर डिवाइस प्रोटेक्शन कर दिया गया है। और ऊपर आप देखेंगे आपको यहाँ पर एक हिस्ट्री का ऑप्शन दिया गया है, केयर रिपोर्ट का, जिसमें पहले ऐप इशू हिस्ट्री दिखती थी, अब आपको यहाँ पर एक नया ऑप्शन दिया गया है रीस्टार्ट हिस्ट्री। जब जब आपने अपने मोबाइल को रीस्टार्ट किया आपको यहाँ पर वो हिस्ट्री दिख जाएगी कि आपने अपने मोबाइल को कब कब यहाँ पर रीस्टार्ट किया गया है दोस्तों।
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो में कुछ कमी है तो आप मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं दोस्तों, मैं डेफिनेटली उस पर रिप्लाई करूँगा। और हो सके तो दोस्तों मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।